नमस्कार स्टूडेंट, आज की जो मैं वीडियो में लेकर के आया हूँ कि जैसे मेरे पास एक डोंगल है, <coughs> जो ऐसे स्टूडेंट है जो सॉफ्टवेयर रिपेयरिंग का काम करना चाहते हैं, तो सॉफ्टवेयर रिपेयरिंग करने के लिए बेसिक बेसिक की अगर बात करता हूँ तो एक मेरे पास डोंगल आता है। इस डोंगल के माध्यम से जो भी मोबाइल फ़ोन आते हैं सारे मोबाइल फ़ोन की हम लोग अनलॉकिंग कर सकते हैं, उनकी फ्लैशिंग कर सकते हैं, या सॉफ्टवेयर संबंधित जो भी सारी प्रॉब्लम आती है उन सारी प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं। अगर आपको मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग में मोबाइल रिपेयरिंग में अगर सॉफ्टवेयर में आपको कुछ अच्छा करना है, सॉफ्टवेयर में एक बेहतर काम करना है, एक अच्छी तरह से काम करना है या काम करने का तरीका स्टार्ट करना है, तो सबसे पहला जो डोंगल आता है वो हमारा U M T U M T pro एक डोंगल आता है, जिस डोंगल को लेने के बाद आप जितने भी सारे मोबाइल फ़ोन आते हैं सारे मोबाइल फ़ोन के अनलॉकिंग है, फ्लैशिंग है, या इस तरीके से जो भी सारे काम होते हैं सारे काम को आप आसानी से कर सकते हैं। इस डोंगल के बारे में मैंने हर एक वीडियो मैंने आपको अलग अलग डाला हुआ, इसके एक पहला पार्ट, दूसरा पार्ट, तीसरा पार्ट, तीन चार पार्ट में डाल चुका हूँ। सॉफ्टवेयर रिपेयरिंग के बारे में मैंने क्लास 10, 12, 15 वीडियो समथिंग हो गई होंगी। अगर इतना सारा वीडियो देखेंगे तो सॉफ्टवेयर के बारे में आपको बहुत सारा चीज़ समझ में आएगा या बहुत सारी चीज़ें हेल्पफुल होंगी। आज की वीडियो में जो मैं आपको देने वाला हूँ कि इस डोंगल को एक्टिवेट कैसे किया जाता है। जैसे हमारे एक स्टूडेंट हैं <coughs> आशीष करके हैं जो झारखंड के रहने वाले हैं, उन्होंने अपने एक डोंगल के लिए ऑर्डर किया है मुझे और ये डोंगल मंगाया है, ये पार्सल से उनके पास एक दो दिन में डोंगल पहुंच जाएगा। या हमारे ऐसे बहुत स्टूडेंट हैं जो मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग के ट्रेनिंग लेके जा चुके हैं या सीख के जा चुके हैं, या जो लोग अगर वीडियो के माध्यम से देख करके अगर आपको कुछ समझ में आ रहा है, अगर आप चाहते हैं कि डोंगल मंगाना चाहते हैं तो डोंगल को आप मंगा सकते हैं। और इसके लिए आपको मात्र चार हज़ार रुपये समथिंग अप्रॉक्स में समथिंग खर्चा आता है और मंगाने के बाद आप सारे मोबाइल फ़ोन के अनलॉकिंग फ्लैशिंग कर सकते हैं। और वीडियो के माध्यम से आपको बहुत सारी चीज़ों की पहली बात तो हेल्प मिलने वाली है। सबसे पहली बात क्या है, इस डोंगल को यूज कैसे करेंगे, यूज करने का मैं आपको तरीका बताता हूँ। इस डोंगल को यूज करने का तरीका क्या है, इस डोंगल को हम लोग यूज कैसे करेंगे, किस तरीके से डोंगल को यूज किया जाएगा, उसके बारे में हम लोग बात करते हैं। इस डोंगल को यूज करने के लिए डोंगल हमको क्या करना पड़ता है, यूएमटी प्रो जो डोंगल होता है इस डोंगल को हमको क्या करना पड़ता है, परचेस करना पड़ता है।
परचेज करना पड़ता है, मतलब डोंगल को हमको खरीदना पड़ता है। ये डोंगल को खरीदने के बाद फिर हम लोग इसको अपने सिस्टम में लगा करके हम लोग क्या कर सकते हैं, इसको यूज करेंगे। आज हम लोग जो सीखने वाले हैं इस वीडियो में, डोंगल को एक्टिवेट कैसे करें। डोंगल को एक्टिवेट कैसे करेंगे, मतलब जो डोंगल आता है इस डोंगल को एक्टिवेट कैसे किया जाएगा, डोंगल को चालू कैसे किया जाएगा, हम आपको इस वीडियो में पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाले हैं, ताकि अगर आप लोग ये नया डोंगल मंगा लेते हैं, डोंगल मंगाने के बाद अगर इसको चालू करना चाहते हैं, कैसे चालू किया जाता है, कितना समय देता है, कितना टाइम देता है, क्या सारी चीज़ें होती है, मैं आपको पूरा जानकारी देने वाला हूँ। मेरा नाम राघवेंद्र और मैं etechinstitute कानपुर से बात कर रहा हूँ, जहाँ पर आपको मोबाइल फ़ोन है, लैपटॉप है, इस तरीके से रिपेयरिंग के टेक्निकली कोर्स सिखाए जाते हैं। मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का जो कोर्स यहाँ पर सिखाया जाता है मात्र 45 दिन का कोर्स है, 45 डेज़ का कोर्स है। 45 दिन के अंदर जितने भी सारे मोबाइल फ़ोन आते हैं, सारे मोबाइल फ़ोन को हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर है, बेसिक लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक की कंप्लीट ट्रेनिंग दी जाती है। और फुल डे ट्रेनिंग चलता है, सुबह आठ बजे से लेकर शाम को छः बजे तक क्लासेस चलते हैं, पूरा दिन क्लास का प्रोसेस रहता है और सारे मोबाइल फ़ोन के बारे में आप सीख सकते हैं। अगर आप ट्रेनिंग के बारे में कोई इन्फॉर्मेशन जानना चाहते हैं या जानकारी चाहिए तो हमारे नीचे स्क्रीन पर नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, six three nine one seven double one seven double one. चलिए चलते हैं वीडियो के ऊपर कि हम वीडियो में के माध्यम से समझते हैं कि कैसे डोंगल को चालू किया जाता है। इस डोंगल को चालू करने के लिए सबसे पहले क्या करना पड़ता है, हमको अपने यूएमटी सपोर्ट को ओपन करना पड़ता है और यूएमटी सपोर्ट को ओपन करने के बाद उसको एक्टिवेट करना पड़ता है। देखिए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा बताता हूँ। <coughs> इसके पहले वीडियो मैंने यूएमटी सपोर्ट को कैसे गूगल के माध्यम से डाउनलोड किया जाएगा, डाउनलोड करने के बाद उसको कैसे इंस्टॉल किया जाएगा, सब कुछ मैंने बताया हुआ है। आप चाहें तो इससे पहले का पार्ट हमारा देख सकते हैं, उसमें आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। आज हम आपको जो बताने वाले हैं, डोंगल को एक्टिवेट कैसे किया जाता है, चालू कैसे किया जाता है। चालू करने के लिए सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, हमको अपने सिस्टम पे जाना पड़ेगा। हम लोग अपने कंप्यूटर स्क्रीन पे चलते हैं। ये कंप्यूटर स्क्रीन पे आप लोग क्या करेंगे, सबसे पहले डोंगल लेंगे, डोंगल को क्या करेंगे, सिस्टम में इंसर्ट करेंगे। जैसे डोंगल को सिस्टम में इंसर्ट कर दिया, हमारा डोंगल सिस्टम में कनेक्ट हो जाएगा। <coughs> कनेक्ट होने के बाद सबसे पहले क्या करना है, आपको यूएमटी सपोर्ट को ओपन करना है। क्या करना है दोस्तों, यूएमटी सपोर्ट, अगर आप देखेंगे कहीं यहाँ पर यूएमटी सपोर्ट का बन के आ रहा है आइकन, इसको ओपन करेंगे। जैसे ओपन करेंगे तो आपकी स्क्रीन में एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। ये सॉफ्टवेयर है, ये हमारा यूएमटी सपोर्ट का, जिसके अंदर जितने सारे फीचर्स होते हैं सारे हमारे स्क्रीन पे आ जाते हैं।
आज की वीडियो में बिल्कुल नए डोंगल को चालू कैसे किया जाए उसका तरीका हम लोग सीखने वाले हैं। सबसे पहले क्या करना है, आपको यूएमटी कार्ड मैनेजर में जाना है। मैं आपको थोड़ा सा इसको मार्क करके दिखा देता हूँ ताकि आपको थोड़ा सा अच्छा लगेगा और आप समझ में आएंगे। ये पहला नंबर, पहला क्या करेंगे आप, इस यूएमटी कार्ड मैनेजर को ओपन करेंगे। कैसे ओपन करेंगे चलिए अब आगे बात करते हैं। इसे ऐसे क्लिक किया, जैसे क्लिक करेंगे हमारा सॉफ्टवेयर स्क्रीन पे खुल जाएगा। उसके बाद सेकंड टाइम पे आप क्या करेंगे, ये जो लिख के आता है यूएमटी कार्ड मैनेजर, ये दूसरा पॉइंट है, इसे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद इसको डाउनलोड करना है। ओके स्टार्ट, ये हमारी डाउनलोडिंग हमारे स्क्रीन पे स्टार्ट हो जाएगी। जैसे डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी, डाउनलोड होने के बाद <coughs> आपको क्या करना, लोकेशन में जाना है। जैसे लोकेशन में जाएंगे तो यूएमटी का जो भी सारा सॉफ्टवेयर है, ये हमारा सॉफ्टवेयर खुल चुका है। ये हमारा सॉफ्टवेयर खुल चुका है। यहाँ पर कहीं पर भी देखेंगे आपको यूएमटी कार्ड मैनेजर जैसा ऑप्शन आएगा। कहीं पर देखिए UMT card manager, UMT card manager, UMT card manager कहीं लिख के आ रहा है। इसमें बहुत सारा सॉफ्टवेयर बच्चे प्रैक्टिस करते रहते हैं तो इसमें बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं। यूएमटी कार्ड में देखिए आ रहा है, इस पर आप क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे क्लिक करेंगे फिर एक्सट्रैक्ट here का ऑप्शन आएगा, आप एक्सट्रैक्ट here कर दीजिए। जैसे एक्सट्रैक्ट here करेंगे तो देखिए यूएमटी कार्ड मैनेजर ऐसा ऑप्शन बन करके आ जाएगा। देखिए दिख करके आ रहा है, मैं हाईलाइट कर देता हूँ आपको। ये सेटअप, ये आपका तीसरा स्टेप है। इस सेटअप को क्या करना है आपको, ओपन। इस सेटअप को क्या करना है, ओपन करना है। कैसे ओपन करेंगे चलिए आगे चलते हैं वीडियो में। जैसे सेटअप को ओपन करेंगे तो सेटअप ओपन करने के बाद हमारा सेटअप हमारे स्क्रीन पे खुल जाएगा। स्क्रीन पे खुलने के बाद हमारा यूएमटी कार्ड मैनेजर, पहले आप गेट इन्फो में जाएंगे। सबसे पहले जब भी आप नया डोंगल परचेस करते हैं तो नया डोंगल परचेस करने के बाद, आपने जब नया डोंगल परचेस किया तो नया डोंगल परचेस करने के बाद इसमें लिख के आ रहा है थर्सडे फोर्टीन दिसंबर 2023, कार्ड स्टेटस क्या है, एक्टिव है। एक्टिव करने के बाद आपको क्या कर देना है, इसको अपडेट कार्ड कर देना है। क्या कर देना है, अपडेट कार्ड काउंटर। जैसे अपडेट कार्ड करेंगे तो हमारा सर्वर पर अपडेट हो जाएगा। देखिए यहाँ पर लिख करके आ गया, ये देखिए ये हमारा यहाँ पर लिख करके आ गया। क्या लिख करके आ गया, ये लिख करके आ गया कि डोंगल स्टेटस एक्टिव। ये देखिए अब इसको एक्टिव है कि नहीं एक्टिव है, इसके लिए गेट इन्फॉर्मेशन में जाएंगे। सॉरी, थोड़ा सा मैं इसको बैक करता हूँ, इससे हम बाहर जाते हैं। गेट कार्ड इन्फॉर्मेशन में आप दोबारा करेंगे, देखिए अब यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर बता रहा है कार्ड स्टेटस एक्टिव है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ का ये थर्सडे 14 दिसंबर 2023, आज की अगर डेट देखा जाए तो आज हमारी 14 तारीख है। 14 तारीख से लेकर के 14 तारीख 14 दिसंबर 2022, लेकिन इसने अपना जो समय काउंट किया है, ये समय कितना है, आज का तारीख कितना है, 14 12 22। इसने जो अपना तारीख दिया हुआ है ये क्या डेट है, 14 12 23। अगर आप इसका फिगर देखेंगे तो एक साल काउंट करके दिया है। एक साल का मतलब होता है ये एक साल तक चलेगा। एक साल होने के बाद इसका प्लान एक्सपायर हो जाएगा। 6-7 दिन तक का ये एक्स्ट्रा समय लेकर के चलता है, उसके बाद प्लान एक्सपायर हो जाएगा। प्लान एक्सपायर होने के बाद जैसे आप इसको दोबारा अपडेट करेंगे तो अपडेट करने के बाद ये डोंगल सर्वर काम करना बंद कर देगा। उसके बाद फिर इसमें रिचार्ज कराना होता है। इसका एक्टिवेशन का जो रिचार्ज होता है सत्रह सौ रुपये से लेकर के उन्नीस सौ रुपये के फिगर में रहता है। कभी सत्रह सौ का होता है, कभी अठारह सौ का होता है, कभी साढ़े अठारह सौ का होता है, कभी उन्नीस सौ का होता है, क्योंकि बाहर की करेंसी होती है, बाहर करेंसी के हिसाब से पैसे अप डाउन होते रहते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, इसका रिचार्ज फिर से करते हैं। अब देखिए इसको रिचार्ज करने के लिए क्या होता है कि ये हमारा सीरियल नंबर होता है, ये हमारा सीरियल नंबर होता है। कभी भी आपका जो सीरियल नंबर दिया हुआ है, इस सीरियल नंबर को हमेशा नोट करके रख लेंगे। आप कभी भी किसी भी person को फ़ोन करेंगे या सर्वर वाले person को फ़ोन करेंगे या आप हमें फ़ोन करेंगे कि सर हमको रिचार्ज कराना है, तो जब आप हमको ये नंबर बताएंगे तभी हम इस नंबर पर रिचार्ज कर पाएंगे। और रिचार्ज करने के बाद आप डोंगल के जितने सारे फीचर्स हैं या जो भी सारी सुविधा हैं, उन सारी सुविधा को दोबारा से लाभ उठा सकते हैं और उनके माध्यम से कितने भी मोबाइल फ़ोन की अनलॉकिंग फ्लैशिंग कर सकते हैं। इस डोंगल में सबसे पहली बात क्या, हमारे पास बहुत ऐसे बच्चों ने क्वेश्चन किया है कि सर क्या हम इस डोंगल को परमानेंटली यूज कर सकते हैं। तो मैं उनको कहना चाहता हूँ कि ये डोंगल बहुत पुराना है और अगर रिव्यू की बात करें तो मैं आपको बताऊं जितना भी सारा जो नया टेक्नीशियन है जो पहले काम कर रहा है, जो सबसे पहले फर्स्ट काम स्टार्ट करना चाहता है या बहुत पुराना भी है, तो अभी सबसे पहली बात फर्स्ट डोंगल अपने पास रखता है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ क्या है, इस डोंगल का सर्वर बहुत अच्छा है, <coughs> हमेशा नया नया अपडेट देता रहता है। कोई नया अपडेट आएगा तो आपको सबसे पहले फट से मिल जाएगा। नया अपडेट का मतलब होता है जैसे आज आप मोबाइल फ़ोन काम कर रहे हैं और आज वीवो वाई ट्वेंटी टू अल्ट्रा कोई मोबाइल फ़ोन आ गया, कल को वाई ट्वेंटी प्रो आ गया, तो जैसे ही वो मोबाइल फ़ोन आएगा तो इसके अंदर मॉडल के अंदर नहीं होगा, तो फटाफट जैसे ही आप अपडेट मारेंगे तो अपडेट होने के बाद वो मॉडल ऐड होकर के इसके अंदर आ जाएंगे। जो अपडेट का अलर्ट होता है वो हमारे स्क्रीन पर तुरंत आ जाता है और हमको पता भी चल जाता है कि हमारा डोंगल अपडेट करने को बोल रहा है। ये भी बात होती है। अपडेट करने का सेम वही तरीका कि आप यहाँ पर जाएंगे, अपडेट कार्ड काउंटर क्लिक करेंगे तो दोबारा अपडेट हो जाएगा। ये डोंगल हर 10 दिन बाद 15 दिन बाद अपने आप को अपडेट कराता रहता है। वो इसलिए अपडेट कराता है, उससे दो फायदे। सबसे पहला फ़ायदा कस्टमर का, कस्टमर का ये फ़ायदा होता है, मतलब हमारा यूजर का ये फ़ायदा होता है कि जो नया सॉफ्टवेयर आया होगा वो इसमें अपडेट होकर के एक्टिव होकर के आ जाएगा, पहली चीज़। दूसरा चीज़, डोंगल कंपनी का खुद का फ़ायदा कि वो ये देखता रहता है कि भाई मेरे अंदर प्लान बचा है कि नहीं प्लान बचा है, कोई कस्टमर हमारा फ्री में ही तो नहीं इस्तेमाल कर रहा है। तो एक बात ये। तीसरी चीज़ मैं आपको ये कहना चाहता हूँ, बहुत सारे ऐसे हमारे स्टूडेंट ने या मैसेज किया हुआ है कि सर इस डोंगल के माध्यम से हम कितने मोबाइल फ़ोन का लॉक खोल सकते हैं। तो मैं आपको एक बात कहना चाहता हूँ कि डोंगल के माध्यम से आप एक साल के अंदर जितने आपके अंदर क्षमता है, जितने आपके पास मोबाइल फ़ोन आते हैं, लाखों हज़ारों जितने भी सारे फ़ोन आते हैं, सारे मोबाइल फ़ोन के अनलॉकिंग फ्लैशिंग कर सकते हैं। इस डोंगल के अंदर अनलॉकिंग फ्लैशिंग FRP पासवर्ड तोड़ने में एक भी पैसा नहीं लगता, सिर्फ वन टाइम इन्वेस्टमेंट है कि एक बार इन्वेस्टमेंट करने के बाद हमको ये डोंगल परचेस करना पड़ता है। इस डोंगल को परचेस करने के बाद इसके माध्यम से आप जितनी चाहें उतनी रिपेयरिंग कर सकते हैं, लेकिन एक साल के लिए। इस डोंगल के लिए मैं आपको एक बार और इंस्ट्रक्शन कहना चाहता हूं कि इस डोंगल को लेने के बाद आप अपने सिस्टम तक ही सीमित रहें। अगर आप बार-बार सिस्टम को चेंज करेंगे, अगर देखा जाए तो तीन सिस्टम से ज़्यादा इसको चेंज करते हैं। पहली बात तो एक सिस्टम में लगाया हमारा चल रहा है, लेकिन तभी चलेगा जब हम इसको अपडेट कार्ड कर देंगे। क्या कर देंगे दोस्तों? अपडेट कार्ड करेंगे। जैसे आप इसको अपडेट कार्ड कर देंगे तो आपका डोंगल चालू हो जाएगा। एक सिस्टम पे आपने इसको अपडेट कर दिया, आपका डोंगल चालू हो गया। दूसरे सिस्टम पर गए, उसमें डोंगल अपडेट कर दिया, आपका सिस्टम उसमें चालू होगा। फिर आप तीसरे सिस्टम में गए, तीसरे सिस्टम में इसको अपडेट कर दिया, फिर आपका डोंगल चालू हो गया। लेकिन जैसे ही आप चौथी बार इसको अपडेट करने को बोलेंगे तो ये मना कर देगा। ये बोलेगा भैया इसको आप 24 घंटे बाद, 24 घंटे बाद आप इसको अपडेट करेंगे, 24 घंटे बाद आप कुछ नहीं कर सकते। फिर आपका डोंगल की सारी सुविधाएं सब कुछ बंद हो जाएंगे। हो सकता है डोंगल खुलना भी बंद हो जाए, 48 घंटे के लिए बंद हो जाएगा। 48 घंटे के बाद आपको इंतजार करना पड़ेगा यूएमटी सर्वर का कि यूएमटी सर्वर फिर इसको 48 घंटे के बाद चालू करेगा। उसके बाद भी अगर आप गलती करते हैं तो फिर वो लंबा टाइम आपको दे सकता है। इसके लिए कोई कंप्लेन नहीं, कोई सुनवाई भी नहीं है, आप कुछ नहीं करेंगे, बस सिर्फ एक ही है, आप वेट करें, आपने गलती किया हुआ है तो इसको अपडेट ना करें। अपडेट करेंगे तो सामने आपको अलर्ट मैसेज कर देगा। दूसरी बात क्या, बहुत सारे डोंगल हैं, बहुत ऐसे सॉफ्टवेयर टूल हैं जो बरसाती में डक की तरह आए और चले गए, लेकिन ये डोंगल काफ़ी समय से आ रहा है, काफ़ी समय से टिका हुआ है। पहली बात तो क्या है, इसका एक प्लान है कि मान लीजिए आपसे सत्रह सौ अठारह सौ रुपये ले रहा है एक साल का, तो जाहिर सी बात है आपको सर्विस भी दे रहा है। बहुत ऐसे डोंगल हैं वो पाँच हज़ार छः हज़ार एक बार ले करके पीछे हट गए, उसके बाद वो अपडेट नहीं देते, सर्विसेज नहीं देते, फीचर्स नहीं देते, तो कोई नया मोबाइल फ़ोन आएगा उसका भी ऐड ऑन करके नहीं दे पाएगा, आप उनसे कंप्लेन भी नहीं कर सकते, कह भी नहीं सकते, वापस भी नहीं कर सकते, तो वो डोंगल आपके लिए क्या होता है, सिवा फेंकने का कुछ नहीं होता।
रही बात इससे बेहतर एक और टूल आता है जो इसी के बेहतर तो नहीं कह सकते, लेकिन इसके सिमिलर में, मतलब पैरेलल में, वो अनलॉक टूल आता है। जैसे ये काम करता है उसी तरीके से अनलॉक अनलॉक टूल भी काम करता है। लेकिन अनलॉक टूल का जो सर्वर होता है वो ऑनलाइन काम करता है। अगर आपका नेट स्लो हुआ या नेट नहीं हुआ, कनेक्टिविटी नहीं मिल पाई किसी कारणवश, तो आपका अनलॉक टूल काम करना बंद कर देता है। लेकिन जो UMT dongle होता है, ये अगर आपका नेट नहीं है ना, तो भी समझ लीजिए जहाँ तक आपने इसको अपडेट किया हुआ है तब तक आपका इस काम करता रहेगा, तब तक आपका डोंगल चलता रहेगा, पूरे मोबाइल फ़ोन के अनलॉकिंग फ्लैशिंग करता रहेगा। या अगर आप एक दिन, दो दिन, दस दिन बाद भी नेट की प्रॉब्लम है, उसके बाद भी नेट आया, तो जब इसको अपडेट करोगे तो जो नया फीचर होगा, नया फीचर इसके अंदर ऐड ऑन हो जाएगा, लेकिन आपको रिपेयरिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप इसके माध्यम से मोबाइल फ़ोन को रिपेयरिंग करते रहेंगे। लेकिन कुछ चीज़ों को रिपेयरिंग करते समय सर्वर पे फाइंड करता है, इसलिए हम लोग इसको इंटरनेट दे देते हैं। अब बहुत ऐसे स्टूडेंट ने हमसे ये बोला कि सर इसको चलाने के लिए हमको कितने इंटरनेट की स्पीड की ज़रूरत पड़ती है, कितना इंटरनेट होना चाहिए। तो मैं उनके लिए ये बात कहना चाहता हूँ कि भैया इसमें इंटरनेट की कोई खास ज़रूरत नहीं पड़ती, सिर्फ इतना इंटरनेट होना चाहिए कि आप व्हाट्सअप के माध्यम से कोई मैसेज भेज सकते हैं। जैसे किसी को हाय हेलो को जो मैसेज भेजते हैं ना व्हाट्सअप के माध्यम से, बिल्कुल इतना, बिल्कुल नॉर्मल सा इंटरनेट होना चाहिए, तो भी उसके माध्यम से डोंगल आसानी से काम करेगा और इसके माध्यम से सारे मोबाइल फ़ोन की अनलॉकिंग फ्लैशिंग आप कर सकते हैं। तो आजकल देखा जाए तो हमारे लिए डोंगल बहुत अच्छा है। जो ऐसे स्टूडेंट हैं जो सॉफ्टवेयर रिपेयरिंग में काम करना चाहते हैं, या पहले प्राइमरी स्टूडेंट हैं, या बहुत ऐसे लोग हैं जो बिल्कुल मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की तो दुकान चला रहे हैं, बहुत सालों साल से मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की दुकान चला रहे हैं, लेकिन आज भी वो मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर के नाम पे बिल्कुल जीरो है। मेरे पास पचासों बंदे मोबाइल फ़ोन आते हैं जो मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम कर रहे हैं, उसमें से वो लोग पाँच पाँच छः छः साल हो गए रिपेयरिंग तो बहुत अच्छे कर लेते हैं, लेकिन सॉफ्टवेयर के नाम पे देखा जाए तो सॉफ्टवेयर के नाम पे बिल्कुल बिल्कुल जीरो हैं। कैसे हैं? बिल्कुल जीरो। उन्होंने आज तक मोबाइल फ़ोन में काम ही नहीं किया, सॉफ्टवेयर के नाम पे कुछ भी नहीं किया, बस खाली अपना मोबाइल फ़ोन लेते थे, ऐसे झोला भर भर के पाँच पाँच छः छः मोबाइल फ़ोन लेते थे, जाते थे मार्केट में दे देते थे, कहते एक लो भैया ये सारे मोबाइल फ़ोन को लॉक खोल दो। वो पचास रुपये सौ रुपये के भाव में जितने सारे फ़ोन रख लेता है, सारे मोबाइल फ़ोन को लॉक खोल करके दे देता है, मोबाइल फ़ोन को लॉक खुलवा करके ले जाते हैं। अब लेकिन वो खुद नहीं कर पाते, खुद इसलिए नहीं कर पाते क्योंकि उनको बहुत कठिन लगता है। मैं आपको बताऊँ, मेरे पास ऐसे भी बच्चे सॉफ्टवेयर रिपेयरिंग का काम सीख कर गए हैं जिन्होंने आज तक ज़िंदगी में कंप्यूटर में कभी माउस नहीं चलाया, माउस में ऐसे उंगली तक नहीं घुमाया, लेकिन फिर भी आज सॉफ्टवेयर में बहुत अच्छा काम करके गए हुए हैं और सॉफ्टवेयर रिपेयरिंग कर भी रहे हैं, उनको रिपेयरिंग करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आती। क्यों? क्योंकि देखो दुनिया जान में भैया कोई भी काम नहीं है, आप पढ़े लिखे हो चाहे नहीं पढ़े लिखे हो, लेकिन फिर भी तो आप मोबाइल फ़ोन चलाते हो, हिंदी में चलाते हो, इंग्लिश में चलाते हो। मोबाइल फ़ोन में अगर सेटिंग शब्द का लोगो देख लेते हो तो भी आप समझ में आ जाता है कि ये सेटिंग वाला फीचर है। उसी तरीके से ये हमारे कंप्यूटर स्क्रीन जो होती है, ये एक ऐसा ग्राफिकली जो वे जो बना हुआ है, इसको लोग, इसके फीचर हैं, इसके सिंबल हैं, इसके ये आइकन्स हैं, इनको लोगों को देख करके लोग समझ जाते हैं कि भैया ये मोबाइल फ़ोन है, ये ये चीज़ है, ये चीज़ है, ये फीचर है, गैलरी है, कैमरा है। उनके लोगों को देखकर, गैलरी में लिखा नहीं होता भैया गैलरी है, लेकिन उसका फ़ोटो ऐसे बना होगा कि आप उसको देख करके समझ जाएंगे गैलरी है। आज जो दो साल तीन साल के बच्चे हैं ना, उनको यार कौन पढ़ना लिखना आता है, वो तक स्कूल भी नहीं गए। जो कक्षा पाँच साल का आदमी हो जाता है, पाँच साल का बच्चा हो जाता है, जब स्कूल जाता है तो का खा गा घा सीखता है, ए बी सी डी सीखता है। लेकिन दो दो तीन तीन साल के बच्चे हैं ना, वो मोबाइल फ़ोन अपने हाथ में ले लेते हैं, मोबाइल फ़ोन में ऐसे खोल लेंगे, इसमें सेटिंग भी खोल लेंगे, इसमें गैलरी भी खोल लेंगे, इसमें व्हाट्सअप भी खोल लेंगे, गेम भी खेल लेंगे। कैसे कर पाते हैं वो? ऐसे कर पाते हैं तो उनके जो आइकन्स हैं ना, उनके आइकन का वर्चुअल वो हमारे दिमाग के अंदर क्या हो जाता है, फिट हो जाता है। किसी को ये कहने की ज़रूरत नहीं है कि भैया, तो वो समझ जाता है कि भैया पानी पीने का इशारा कर रहा है कि पानी पियोगे। तो उसी तरीके से क्या है कि कुछ ऐसे आइकन हैं, सिंबल हैं जो हमारे दिमाग के अंदर बिल्कुल फिट हैं, वो गॉड गिफ्टेड है कि ऊपर वाले ने दे रखा है आदमी को, ह्यूमन नेचर है। एक यहाँ तक कि मैं आपको बताऊं, छोटा तो अगर कोई जानवर तो छोटा कुत्ता होता है, अगर कुत्ते को भी आप ऐसे फेंक के मारते हो तो भी भागता है। इसका मतलब है उसके दिमाग में फिट है कि हमको मारने वाला है। क्यों मारने वाला है? अब उसने ये नहीं देखा कि आपने ऐसा किया, उसके दिमाग में सिंबल फिट है कि भाई उसने ऐसा किया तो इसलिए हमको मारने का कोशिश किया। वरना आप उसको जब कोई देते हो कोई चीज़ खाने के लिए, आप ऐसे वाला सिंबल करते हो तो आपके पास आ जाता है। ऐसा क्यों करता है? ऐसा इसलिए करता है क्योंकि सिंबल एक ऐसी चीज़ होती है जो हर एक आदमी को समझने में, सीखने में, काम करने में, तरीके में बहुत आसान कर देती है। तो इसीलिए सर, अगर आपका एजुकेशन स्तर अच्छा नहीं है या बहुत पढ़े लिख नहीं पाए हैं या किसी भी तरीके को लेकर के अगर आपके लाइफ में प्रॉब्लम है तो उस चीज़ को लेकर के निराश मत होइए, टेंशन मत लीजिए। बस सिर्फ अगर आप चाहते हैं कि सॉफ्टवेयर रिपेयरिंग में अच्छा काम करना चाहते हैं तो आप आइए, एक बार मिलिए। और हमारा जो नंबर है six three nine one seven double one seven double one, six three nine one two double one two double one, इस नंबर पर आप कॉल करें। दिन भर पूरा क्लास चलती है, सुबह से शाम तक आठ बजे से लेकर शाम को छः बजे तक क्लास चलती है। आठ से दस है, दस से बारह है, बारह से दो लंच होता है, उसके बाद दो से चार है, चार से छः है, ऐसे आठ घंटे क्लास चलती है। आठ घंटे में दो घंटे क्लास सुबह हार्डवेयर की चलती है, दो घंटे सॉफ्टवेयर की चलती है। इसी तरीके से शाम को भी होता है, दो घंटे हार्डवेयर की, दो घंटे सॉफ्टवेयर क्लास चलती है। जैसे मैंने आपको अगर दो घंटे हार्डवेयर पढ़ा दिया है तो सिखा दिया है, बता दिया, क्योंकि देखो भाई एक बात तो आप समझते हो कि आप मेरे पास सीखने के लिए आए हो, सीखने के लिए आए हो तो मैं आपको दो मोबाइल फ़ोन दे दूंगा, लो भैया काम करो रामलाल ये मोबाइल फ़ोन ले लो, इनको ठीक कर दो। अब तुम लोग अगर यार क्या सर जी ठीक करूँ, कुछ सिखाओ तो। तो इसलिए पहले हम लोग क्या करते हैं कि हम कोशिश करते हैं कि पहले हम आपको एक एक चीज़ को उनको सिखाते हैं कि भाई देखो ये मोबाइल फ़ोन है, इसको ऐसे खोला जाएगा, इसमें ऐसे चार्जिंग पिन डाला जाएगा, इसमें ऐसे किया जाएगा। तो पहले हम आपको दो घंटे सिखाते हैं। दो घंटे सिखाने के बाद फिर हम आपको ये बोलते हैं कि जो हमने सिखा दिया है ना, आपको समझ में आया कि नहीं आया? तो आप कहते हो हाँ सर जी हमको समझ में तो आया। तो हम कहते हैं चलो भैया अब इसका प्रैक्टिकल करो।
इसके लिए लैब बनी है, फिर आप लैब में बैठ करके आप खुद प्रैक्टिकल करते हो, खुद चार्जिंग कनेक्टर को लगाते हो, डिस्प्ले लगाते हो, काम्बो लगाते हो, कटिंग करते हो, खुद अपने हाथों से करते हो। तो एक बार हमने आपको सिखा दिया, सिखाने के बाद दूसरा हमारा ओपिनियन ये रहता है कि हम आपको खुद करने का सलाह देते हैं। जब हम आपको खुद करने का सलाह देते हैं तो आपको काम करने में क्या रहता है, आसानी रहता है। जब आपको काम करने में आसानी रहता है तो आप उसको बहुत अच्छी तरीके से रिपेयरिंग कर सकते हैं, बहुत अच्छी तरीके से काम कर सकते हैं। तो ये हमारा ट्रेनिंग का पर्पज़ यही रहता है कि आपको किस तरीके से सिखाया जाए। मुझे सर इस लाइन में सत्रह अठारह साल हो गए सिखाते सिखाते, हज़ारों दसियों हज़ार बच्चों को सिखा दिया है। खुद मैंने खुद मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग के संबंधित या कोई ऐसे फील्ड हैं या ऐसे बहुत सारे दुकान वाले हैं या बहुत ऐसे स्टूडेंट हैं, मैं खुद जा कर के उनसे मिलता हूँ, सर्वे करता हूँ कि भाई आप मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग कर रहे हो, मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग करते समय क्या क्या परेशानी आ रही है, कैसे मोबाइल फ़ोन को ठीक कर रहे हो, किस तरीके से काम कर रहे हो, कैसा सेटअप होना चाहिए, कैसे कस्टमर एक्टिविटी करता है या किस तरीके से मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम करना है। इसमें बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो सक्सेसफुल हैं, जो आज मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। आप अपने एरिया में देखते होंगे कि बहुत ऐसे लोग हैं जो मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग की दुकान है, आज भैया उनकी दुकान में भीड़ लगी हुई है। लोग कहते हैं उनकी दुकान में दस दस पंद्रह पंद्रह लोग खड़े रहते हैं, मोबाइल फ़ोन बेचते भी हैं, रिपेयरिंग भी करते हैं, सारा काम करते हैं। अगर मैं गारंटी के साथ कहता हूँ, जब आप मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग के फील्ड में तीन या चार कस्टमर को डील करते हैं ना, तो भी मैं इस बात का चैलेंज लिख करके देता हूँ, अगर तीन या चार तीन या चार कस्टमर को अगर आप डील करते हैं तो तीन चार कस्टमर डील करने का मतलब होता है कम से कम नहीं है तो आप हज़ार रुपये तक की रिपेयरिंग करते हैं। तीन या चार तीन या चार कस्टमर को अगर डील करते हैं रिपेयरिंग के नाम पे तो भी आप हज़ार रुपये के मिनिमम रिपेयरिंग करते हैं अगर आप स्मार्टफोन को रिपेयर करते हैं। अगर आप, मैं कहता हूँ दस कस्टमर को भी डील करते हैं तो भी अगर बहुत थर्ड क्वालिटी का अगर रिपेयरिंग होगा तो भी आप पाँच हज़ार रुपये की रिपेयरिंग करते हैं। अगर आप किसी अपने शॉप पे, जहाँ पर अच्छी शॉप है उस शॉप पे जाओ, आप देखो वो रिपेयरिंग कर रहा है, कितने कस्टमर को रिपेयर काम कर रहा है, कैसे काम करते हैं। फिर रिपेयरिंग के साथ में सेल, परचेज, एसेसरीज, बहुत सारे ऐसे आइटम होते हैं जो हमको करना होता है। तो ये मैं वीडियो उन स्टूडेंट के लिए भी बना के दे रहा हूँ या उन person के लिए दे रहा हूँ जो आज सर जॉब तो कर रहे हैं, अगर उनको देखा जाए ना सर जी, वो बारह हज़ार, पंद्रह हज़ार, बारह हज़ार रुपये मिल रहे हैं ना, दिल्ली, मुंबई, कलकत्ता, बिहार, झारखंड सब जगह भागते घूम रहे हैं, उनको बीस हज़ार रुपये मिल रहा है ना, लेकिन फिर भी वो अपने लाइफ से सेटिस्फाइड नहीं है। क्यों सेटिस्फाइड नहीं है? क्योंकि ये बीस हज़ार रुपये जो मिलता है, इस बीस हज़ार रुपये में दो हज़ार रुपये तो कमरे का किराया चला जाता है, एक दिन का सौ रुपये का सुबह शाम खाना खाता तो छः हज़ार रुपये उसका चला जाता है। उसके बाद बिहार से कभी दिल्ली, दिल्ली से बिहार अगर दो बार चक्कर लगाता है तो दो हज़ार रुपये उसका चला जाता है। तो देखा जाए तो ये जो दस हज़ार रुपया जो तुम्हारा गया, ये दस हज़ार रुपया कहाँ गया?
तुम घर से उतना दूर भी पड़े रहे, कोई भी मालिक है, कोई भी ऑनर है, कुछ भी चीज़ है, हर एक आदमी का आपको जो एक फिक्स पैसा है वो पैसा दे देगा, लेकिन आपकी ज़िंदगी को सर्वाइव नहीं कर सकता। तो जाहिर सी बात है कि आप इन सब चीज़ों को बचाने के लिए क्या आप चाहते हैं कि मैं अपने लोकल, अपने क्षेत्र में ही काम करूं, अपने फैमिली से दूर होकर के इतना अगर मैं काम करूंगा तो उसमें मेरे लिए क्या रिजल्ट रहेगा। तो मैं एक बेहतर ऑप्शन को लेकर के ये चलता हूँ कि अगर कहीं मैं दस साल हो गया, पाँच साल हो गए, आठ साल हो, अब ऐसा भी नहीं हो सकता कि कोई आदमी तुरंत उसके बाद बहुत पैसा है तो अपने एक बार में बिजनेस स्टार्ट कर लिया। लेकिन हाँ, मैं आप लोगों के लिए बात कहना चाहता हूँ, भाई आपको आठ साल हो गए, दस साल हो गए, आपने बहुत काम कर लिया, अपने लाइफ में थोड़ा बहुत अर्निंग भी कर लिया, अपने घर के लिए कर लिया, फैमिली के लिए, अपने लिए कर लिया, लेकिन कम से कम आप अपने लिए ये तो सोचो कि हमको बिजनेस कैसे सेटअप करना है, बिजनेस किस तरीके से स्टार्ट करना है, किस तरीके से हम एक अपना छोटे लेवल का अपना लाख पचास हज़ार रुपये लगा करके अपने बिजनेस को स्टार्ट कर सकते हैं। या उन लोगों के लिए भी बात मैं कहना चाहता हूँ कि अगर वो मार्केट में बहुत परेशान है कि सर हमको जॉब नहीं मिल पा रही है या कोई हमारा नहीं ऐसा हो पा रहा है, मेरे साथ में ऐसे भी आज मैं आपको बताऊँ आठ से दस स्टूडेंट हैं जो गवर्नमेंट की बहुत तैयारी करते रहे सर, उनको एसएससी टेट कर लिया, सुपर टेट कर लिया, उसके बाद भी आज उन्होंने ट्रेनिंग सेंटर को ज्वाइन किया। ऐसा नहीं कि सर वो मेरे से इतना पढ़ने के बाद भी मेरे से मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का कोर्स सीख रहे हैं, मेरे से बहुत ज़्यादा उनका हायर एजुकेशन भी है, उसके बावजूद भी मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का कोर्स सीख रहे हैं। वो इसलिए सीख रहे हैं कि सर उनको वे नहीं मिल पाया। ज़िंदगी में कोई भी आदमी कोई, कोई भी काम को करता है, अगर वो उसको वो चीज़ हासिल नहीं हो पाती तो क्या होता है कि आदमी निराश नहीं होता, आदमी अपने जीवन को त्याग नहीं कर सकता, अपने आप को आगे बढ़ना नहीं छोड़ सकता। उसको क्या करना पड़ेगा, कुछ ना कुछ ऐसा काम करना पड़ेगा जिसकी वजह से मार्केट में सर्वाइव कर सके, अपने आप को स्टैंड कर सके और चार पैसे कमा सके और अपने पीछे जो फैमिली है ना उसको सपोर्ट कर सके। एक मेरे पास सर हैं, यहाँ तक कि वो डिफेंस की तैयारी इतनी करते रहे, उनको आर्मी की तैयारी करते करते जब उनको नहीं जॉब मिली तो फिर उन्होंने दोबारा हाई स्कूल किया। हाई स्कूल करने के बाद फिर भर्ती देखने गए, भर्ती देखा, उन्होंने तैयारी करी, तैयारी करने के बाद फिर भी उनको जॉब नहीं मिल पाई। जब उनको जॉब नहीं मिल पाई तो उन्होंने सोचा कि यार इतना करते करते हो गए परेशान हो गया, शादी भी हो गई, एक दो बच्चे भी हो गए, फिर उन्होंने सोचा चलो छोड़ो यार। फिर उन्होंने क्या किया, अपना सोचा कि यार मेरा वीडियो उनको मिला तो थोड़ा सा उनको मोटिवेशन मिला, अच्छा लगा। अच्छा लगने के बाद फिर उन्होंने अपना स्टार्टअप किया। स्टार्टअप करने के बाद फिर उन्होंने अपने मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग कोर्स को मेरे पास ज्वाइन किया है। समथिंग उनको तीस दिन हो गया मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का कोर्स करते करते। तीस दिन के बाद आज वो अपना मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग के पूरा सेटअप स्टार्ट करने जा रहे हैं और अपने मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग में उन्होंने एक डोंगल भी मंगा लिया है, सॉफ्टवेयर की कुछ चीज़ें भी मंगा ली हैं, अपना लैपटॉप है, उसमें एसएसडी वगैरह है, बहुत सारा थोड़ा सा पैसा लगा करके उसको अच्छे से तैयार कर लिया। क्योंकि उन्होंने मुझसे बोला कि सर मैंने लाइफ में जो फील किया है कि मैंने देखा हुआ है कि सब कुछ करने के बाद नहीं मिल रहा है, तो मैं नहीं चाहता कि मैं अपने परिवार, मैंने अपने बच्चों को छोड़ करके, बुंदेलखंड के रहने वाले अपने बच्चों को, परिवार को छोड़ करके मैं कहीं बाहर जाऊं और दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार नौकरी के लिए मोहताज रहूँ। तो मैं चाहता हूँ सर सीख करके मैं अपने क्षेत्र में ही काम करूँगा, अपने लोकल में काम करूँगा। उन्होंने कई साल पढ़ा भी सर, कई साल, चार साल, पाँच साल उन्होंने स्कूल में पढ़ाया भी है। अब स्कूल में पढ़ाने के तौर पर अगर देखा जाए, प्राइवेट स्कूल में कोई भी आदमी जब पढ़ाने जाता है, इंग्लिश मीडियम हो, सीबीएसई बोर्ड हो, ऐसा कुछ अगर पढ़ाने जाता है तो मान लो उसको दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार रुपये तो मिलता है। लेकिन सर जो प्राइवेट स्कूल में पढ़ाने जाता है सर उसको पाँच हज़ार, चार हज़ार, तीन हज़ार रुपये अगर एट्थ क्लास, टेंथ क्लास के बच्चों को पढ़ाते हैं तो इतना सर एवरेज में मिलता है। ये हर जगह का वही सिद्धांत है। तो अगर वो इतने एवरेज में काम कर रहा है तो वो लाइफ में वहीं वहीं गोल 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 चक्कर काटता रहता है, स्कूल जाता है, छः घंटे आठ घंटे पढ़ाता है, फिर अपना घर आ जाता है, लेकिन वो उसका आगे का रास्ता नहीं दिखता। तो मैं सर उनके लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं कहना चाहता, मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप सर एक छोटा सा कोर्स है, आप इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। इसको ज़्यादा कोई पढ़ने लिखने हो ऐसी कोई ज़रूरत भी नहीं है। दूसरी बात क्या है, फुल्ली प्रैक्टिकली कोर्स है, हम पूरा प्रैक्टिकली माध्यम से आप आपको ट्रेनिंग लेते हैं, ए से लेकर जेड तक सारे फ़ोनों के बारे में सिखाते हैं और सीखने के बाद आप अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं, अच्छी तरीके से वर्किंग कर सकते हैं, जिसमें आपको कभी लाइफ में परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। देखो ज़िंदगी में तो वो आदमी परेशान होता है जिसके पास पैसा नहीं है, जिसके पास पैसा नहीं तो परेशान घूमेगा, भैया पैसा चाहिए, नौकरी चाहिए, जॉब चाहिए, कुछ काम दे दो, कुछ काम मिल जाए। लेकिन हाँ एक बात और है कि वो आदमी भी लाइफ में परेशान नहीं होता जिसके अंदर स्किल है। अगर जिसके अंदर हुनर है ना तो उसको ना तो पैसा ढूंढने की ज़रूरत है, ना जॉब ढूंढने की ज़रूरत है, उसको काम खुद ढूंढता है। उसको खुद कहता है अरे भाई तुम यार मेरे घर का लाइट ख़राब हो गया चलो ठीक कर दो, मेरे घर का टीवी ख़राब हो गया चलो ठीक कर दो। अब आपको अपने घर ले जाएगा, आपसे काम कराएगा, तो अगर आप पैसा नहीं भी लोगे ना तो आपके सर मारे बोलेगा अरे भैया कुछ तो पैसा ले लो, कितना रुपया खर्चा हुआ, कुछ ले लो भैया। तो वो आपसे बोलेगा, क्यों बोलेगा? क्योंकि आपके अंदर टेक्निकल गट्स है, आपके अंदर टेक्निकल क्वालिटी, अगर आप टेक्निकल क्वालिटी है तो मैं एक बात कहना चाहता हूँ, आप कभी भी लाइफ में फेल नहीं हो सकते। तो आज की वीडियो मैंने सर आपको UMT dongle के बारे में बताया कि डोंगल को कैसे एक्टिवेट किया जाएगा। वीडियो के माध्यम से जुड़े रहें और वीडियो में आपको क्या-क्या सारी चीज़ें समझ में आई आप कमेंट जरूर करें। दूसरी बात क्या मैं आपको कहना चाहता हूँ, आपको हम इतना मेहनत से वीडियो देते हैं, आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को शेयर करें, ताकि आपके माध्यम से और भी सारी चीज़ों को या और भी ऐसे लोग हैं जो आज सब चीज़ों को लेकर के परेशान हैं और सब चीज़ों को परेशानी को आसानी से दूर किया जा सके, क्योंकि हम सब मिल कर के ही एक कुछ अच्छे चीज़ का निर्माण कर सकते हैं और कुछ अच्छा काम कर सकते हैं। वीडियो में बने रहने के लिए थैंक यू दोस्तों।